Hello and welcome to my channel. मैं हूँ Richa. जैसा कि आपको पता है मैं Germany में रहती हूँ और यहाँ की लाइफ एंड स्ट्रगल से रिलेटेड वीडियोस बनाती हूँ। अभी तक आपने मेरे वीडियोस चेक नहीं किया तो प्लीज़ चेक कीजिए, I am sure आपको पसंद आएंगे। अगर आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए एंड मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अभी तक आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ फॉलो मी। मेरी Instagram की आईडी है little things by richa. Recently मैंने प्रेगनेंसी से रिलेटेड वीडियोस बनाना स्टार्ट किया था, तो अभी तक आपने चेक नहीं किया तो प्लीज़ चेक कीजिए। प्रेगनेंसी में होने वाले प्रॉब्लम्स, उसका सॉल्यूशन क्या है, क्या हम करें ताकि वो प्रॉब्लम ना हो, अगर प्रॉब्लम हो जाए तो क्या करना चाहिए, उससे रिलेटेड मैंने वीडियोस बनाया है। वो सारे वीडियोस में बेस्ड ऑन my experience है, तो I am sure आप रिलेट कर पाएंगे हंड्रेड परसेंट ना सही बट थोड़ा बहुत तो आप रिलेट कर ही पाएंगे और आपको हेल्प भी मिलेगा। आज जो मैं टॉपिक लेकर के आई हूँ वो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। वो है कि अगर आप Germany में रहते हैं, आपका बेबी बॉर्न हुआ है, तो आप कैसे हेल्थ इंश्योरेंस के लिए अप्लाई करेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट आपको मैं बता दूं, बाय डिफ़ॉल्ट जो आपका बेबी का हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड होगा वो पेरेंट्स का जो भी कार्ड होता है उसी वही होता है। जैसे कि मेरा टीके का है तो मेरे बेबी का हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड टीके का ही होगा। तो जनरली क्या होता है, प्रोसेस तो आपको नेट पे कहीं पे भी मिल जाएगा कि कैसे अप्लाई करना है, कहाँ से फॉर्म डाउनलोड करना है, किस सेक्शन में क्या लिखना है, ये आपको कहीं नहीं कोई नहीं बताता है। आप किसी से हेल्प लेंगे, कोरोना के टाइम में तो कोई आके आपका हेल्प नहीं कर सकता, कोई भी फ्रेंड्स नहीं है, आप कॉल करके ही हेल्प लेंगे। एज सच मुझे काफ़ी प्रॉब्लम हुआ, तो मैंने सोचा क्यों ना इस टॉपिक पे वीडियो बनाया जाए ताकि मेरे जैसा प्रॉब्लम किसी को ना हो। सो, आज मैं टॉपिक लेकर के आई हूँ कि टीके का फॉर्म कहाँ से डाउनलोड करना है, किस सेक्शन में क्या लिखना है, किस एड्रेस पे पोस्ट करना है, उसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है एंड प्रोसेस वाइज किस सेक्शन में नेम में नेम लिखना है ऑब्वियसली, बाकी जो किस सेक्शन में क्या लिखना है वो सारी चीज़ें स्क्रीन वाइज मैं आपको शेयर करने वाली हूँ।
आप न्यू बॉर्न चाइल्ड के लिए हेल्थ इंश्योरेंस कैसे अप्लाई कर सकते हैं। टू सिंप्लीफाई करने के लिए प्रोसेस को हमने यहाँ पे स्टेप्स में ब्रेक करा है। I think you can also follow the same steps. So, uh, सबसे पहले आपको आपके पास birth certificate होना चाहिए एंड आफ्टर that आप, आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करोगे एंड then आपको दोनों application form and birth certificate का कॉपी आप सेंड करोगे टीके को। सो, आप पोस्ट कर सकते हो या ईमेल भी डायरेक्टली कर सकते हो। ईमेल जब आप करोगे तो स्कैन करके आपको application form and birth certificate दोनों को, दोनों को सेंड करना है। एंड uh, उसके बाद आप कुछ दिन वेट करोगे, uh, if TK को अगर कुछ क्वेश्चंस होंगे then they will contact you, और आपको अगर कुछ क्वेश्चंस होंगे then you can also contact customer support via chat और फ़ोन और ईमेल, जो भी आप, आपका प्रेफरेंस हो। सो, um, हमें एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है। सो, हमने क्या करा है कि हमने तीन रोल, तीन डिफरेंट person एज्यूम किया है, uh, ताकि एप्लीकेशन फॉर्म uh, मैं आपको फिल करके uh, अच्छे से बता सकूं। सो uh, इसमें uh, पहला पर्सन जो है वो अंकित शर्मा है and he is working here in Germany and उसके पास हेल्थ इंश्योरेंस टीके का है एंड मैंने ये एज्यूम करा है कि उसके पास टीके का हेल्थ इंश्योरेंस नंबर ये है। एंड अंकित का wife Seena, she is not working and Seena as a non contributory dependent insured है टीके के साथ एंड सीना का हेल्थ इंश्योरेंस नंबर मैंने मान लिया कि ये है। एंड uh, जो न्यू बॉर्न चाइल्ड है सीना का एंड अंकित का, उसका नाम ब्रियान शर्मा है। एक्चुअली ये डिटेल्स हम यूज़ करेंगे, ये डमी uh, डिटेल्स है, ये डमी डिटेल्स हम यूज़ करेंगे जब हम एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे। सो रियान न्यू बॉर्न चाइल्ड है एंड अभी अभी उसके पास हेल्थ इंश्योरेंस नहीं है। सो हमें रियान के लिए हेल्थ इंश्योरेंस अप्लाई करना है। सो uh, हम यहाँ पे सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर्म ओपन करेंगे। आ, मैं आपको एप्लीकेशन फॉर्म, सो यहाँ पे आप जब इस लिंक पे आओगे तो आपको यहाँ पे एक फॉर्म दिखेगा, non contributory dependent co insurance form. So basically ये फॉर्म आपको फिलअप करना है एंड ये फॉर्म डिपेंडेंट के लिए होता है, जैसे डिपेंडेंट जैसे wife can be dependent और चिल्ड्रन कैन बी डिपेंडेंट, जो कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे हैं, जिनके पास जॉब नहीं है। So all of them would come as a dependent, non contributory dependent. So हमें ये फॉर्म डाउनलोड करना है। सो, मैं डाउनलोड कर लेता हूँ और इसको मैं सही से कहीं ओपन करता हूँ। सो, ये फॉर्म है और ये मैं फिल करूँगा आपके सामने। सो, सबसे पहले ये है कि ये फॉर्म एक बार देख लेते हैं कितने पेजेस हैं। So I think it's total three pages आपको फिल करने हैं, four pages and yes total four pages. And यहाँ पे मेल एड्रेस है जहाँ पे आप पोस्ट कर सकते हो। सो, सबसे पहले यहाँ पे हमें मेंशन करना है डिटेल्स uh, जो पे कर रहे हैं हेल्थ इंश्योरेंस का। सो, यहाँ पे हमने जो एग्जांपल यहाँ पे लिया था वो एग्जांपल हमने ये लिया था कि Ankit is paying to health insurance सो, यहाँ पे जो डिटेल्स जाएगा वो अंकित का जाएगा। सो, अंकित का डिटेल हम फिल करते हैं। So last name Sharma and then Ankit and let's assume करते हैं कि ये कैंट स्ट्रासे में है बंदा and post code one sixty five. Health insurance यहाँ से हम पिक कर सकते हैं जो डमी हेल्थ इंश्योरेंस हमने लिया है। एंड uh, यहाँ पे हम हेल्थ इंश्योरेंस ऐड कर दिए। उसके बाद uh, हम ये application form by email send करेंगे। सो बाय ईमेल सेंड करने के लिए ये ईमेल एड्रेस आप यूज कर सकते हैं। uh, उसके बाद in non contributory dependent co insurance section में हमें मेंशन करना है डिटेल्स uh, जिनके लिए हम ये health insurance application form fill कर रहे हैं। So reason for applying for non contributory dependent co insurance में हमें birth of my child select करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे start date of non contributory dependent co insurance for my children. So यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ मेंशन करना है ऑफ योर चिल्ड्रन। एक्चुअली होता क्या है ना कि जब बेबी बॉर्न होता है तो उस टाइम पे बेबी का जो इंश्योरेंस है, uh, जो भी उसका चेकअप वगैरह होता है वो एक्चुअली पेरेंट्स के हेल्थ इंश्योरेंस पे हो जाता है। तो तब जब तक कि उसका अपना हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड ना हो, तो यहाँ पे हमें मेंशन करना है date of birth of actual date of birth of the children. So यहाँ पे लेट्स एज्यूम करते हैं कि सेकेंड अप्रैल को बेबी बॉर्न हुआ है एंड uh, उसके बाद हम यहाँ पे other details like marital status में हम मैरिड करेंगे because Ankit is married. And यहाँ पे हम प्रीवियस हेल्थ इंश्योरेंस मेंबरशिप देंगे। एक्चुअली uh, यहाँ पे मेंबरशिप जाएगा because uh, because it was already part of uh, parents uh, health insurance. So child was already insured था पेरेंट के कार्ड पे, तो वो ऑलरेडी मेंबरशिप था उसके पास। उसके बाद हम यहाँ पे लाइफ पार्टनर, स्पाउस और लाइफ पार्टनर, तो इस केस में सीना का डिटेल यहाँ पे जाएगा। So Sharma Seena and TK health insurance हम यूज कर सकते हैं सीना का यहाँ से।
सो, यहाँ पे हम सीना का यूज़ करते हैं हेल्थ इंश्योरेंस। सो ये डिटेल्स आपका ये डिटेल्स आपका यहाँ पे जाएगा। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ एज्यूम करते हैं नाइनटीन नाइन्टी थ्री और nineteen ninety four, ninety four assume करते हैं, सेकेंड ऑफ अप्रैल 94। एंड uh, उसके बाद ये सेक्शन हमें फिल करना है। ये सेक्शन इंपॉर्टेंट है। Um, यहाँ पे क्या है कि अगर आपके वाइफ के पास ऑलरेडी पेंशन इंश्योरेंस नंबर है, फॉर एग्जांपल कि uh, ये जो न्यू बेबी बॉर्न हुआ है ये सेकेंड चाइल्ड है, तो फर्स्ट केस, फर्स्ट चाइल्ड के लिए अगर ऑलरेडी kindergeld मिल रहा है तो उसके लिए पेंशन इंश्योरेंस चाहिए होता है। uh, और एल्टर्न गिल्ड के लिए एल्टर्न गिल्ड जब मिलता है तो भी पेंशन इंश्योरेंस अटैच्ड होता है। तो उस केस में अगर ऑलरेडी आपके पास फर्स्ट चाइल्ड है तो आपके पास पेंशन इंश्योरेंस नंबर होगा। अगर नहीं, अगर, अगर ये बेबी आपका फर्स्ट चाइल्ड है तो इस केस में क्या होता है कि आपका आपका न्यू पेंशन इंश्योरेंस नंबर बन के आएगा, राइट? क्योंकि आ, सीना ऑलरेडी अनएम्प्लॉयड थी and now she gave birth and Ryan उसका फर्स्ट चिल्ड्रन है। सो उस केस में Seena will get pension insurance number. So जब आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहे हैं यहाँ पे, uh, उस टाइम पे अगर उस टाइम तक आपके पास पेंशन इंश्योरेंस नंबर है सीना का तो आप यहाँ पे पेंशन इंश्योरेंस नंबर आप यहाँ पे मेंशन कीजिएगा। अगर नहीं है तो उस केस में आप डिटेल्स फिल करना पड़ेगा। सो, हम एज्यूम करते हैं कि हमारे पास नहीं है अभी। एक्चुअली बेबी बर्थ के विद इन वन मंथ आपको पेंशन इंश्योरेंस नंबर आ जाएगा अगर आपके पास ऑलरेडी नहीं है तो। लेकिन हम ये एज्यूम करते हैं कि ठीक है, baby birth certificate मिलने के बाद दो दिन के बाद ही हम अप्लाई कर रहे हैं बर्थ हेल्थ इंश्योरेंस के लिए, तो हम यहाँ पे डिटेल्स मेंशन कर देते हैं। Sharma and place, let's say India and nationality Indian, um, different address, no same address. So यहाँ पे आप ये मेंशन कर सकते हो नॉन कंट्रीब्यूटरी डिपेंडेंट को इंश्योरेंस। सो एक्चुअली हमें ये सेलेक्ट करना है, यहाँ पे मेंबरशिप सेलेक्ट नहीं करना है क्योंकि uh, जो स्पाउस जो वाइफ है she is already being insured by TK, उनके पास ऑलरेडी टीके का हेल्थ इंश्योरेंस है। सो इसके uh, इस केस में हमें यहाँ पे नॉन कंट्रीब्यूटरी डिपेंडेंट को इंश्योरेंस सेलेक्ट करना है। उसके बाद uh, हमें ये डिटेल्स मेंशन करना है which is very very important कि कब से उनका हेल्थ इंश्योरेंस टीके के साथ स्टार्ट हुआ है। सो लेट्स एज्यूम करते हैं कि uh, उनका सेवेंथ अप्रैल एटीन में हुआ। एंड यहाँ पे आप टुडे डेट दे सकते हो अगर ऑलरेडी उनके पास हेल्थ इंश्योरेंस टीके का है। कुछ केसेस में क्या होता है कि डिसकंटिन्यू कर देते हैं और प्राइवेट में मूव कर जाते हैं या दूसरे हेल्थ इंश्योरेंस में मूव कर जाते हैं, तो उस केस में यहाँ पे आ, दूसरा डिटेल आएगा। लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में अगर हेल्थ इंश्योरेंस आप टीके का लिए हैं तो आ, लिए हैं उस केस में आपके पास आ, आप यहाँ पे मेंशन करोगे करेंट डेट, क्योंकि आपके पास ऑलरेडी अभी है and you are going to use that. So यहाँ पे आप टुडे डेट मेंशन कर सकते हो। ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हेल्थ इंश्योरेंस का नाम दोगे, सो यहाँ पे टीके जाएगा। एंड एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देना है कि अगर आपके पास ऑलरेडी पेंशन इंश्योरेंस नंबर है तो आपको ये डिटेल फिर से फिल नहीं करना है, last name, place and so ये डिटेल्स ओनली आप पेंशन इंश्योरेंस नंबर डिटेल दोगे, दैट्स इट। ये लेकिन ये डिटेल्स आपको फिल करना always, previous health insurance details and from कब से कब तक है उनका and name of health insurance. यहाँ पे आप, आप since Sina is not working anywhere so it will be no would be the right choice here. And ये सब डिटेल फिल नहीं करना है क्योंकि she is not doing any any kind of work. And उसके बाद हम दूसरे पेज पे आते हैं। दूसरे पेज पे self employed child minder, actually she is not working anywhere, so no select करना है। इसके बाद आपका चाइल्ड का डिटेल्स यहाँ पे मेंशन करना है, तो चाइल्ड का last name Sharma and Ryan and male, date of birth, date of birth, date of birth हमें यहाँ पे मेंशन करना है। So date of birth let's say कि four four twenty twenty one, so ये डेट ऑफ बर्थ है। यहाँ पे हमें एड्रेस मेंशन करना है जो हमारा जो पेरेंट का एड्रेस है। रिलेशनशिप बर्थ चाइल्ड होगा एंड यहाँ पे child birth parent yes. And उसके बाद उसके बाद यहाँ पे लास्ट नेम एट बर्थ, ये डिटेल्स यहाँ पे यहाँ पे डिटेल्स मेंशन करना है because new born child का पेंशन इंश्योरेंस नहीं नंबर नहीं है, राइट। सो इस केस में आपको डिटेल्स मेंशन करना है uh, अपने चाइल्ड का। So last name would be Sharma and place and country of birth would be let's say Berlin, Germany, nationality Indian, previous insurance में आप नॉन कंट्रीब्यूटरी डिपेंडेंट को इंश्योरेंस मेंशन करोगे एंड पीरियड कवर ये डिटेल आपको मेंशन नहीं करना है। Name of health, name of health insurance, ये सारी डिटेल्स आपको मेंशन नहीं करना है। उसके बाद सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ये इसमें नो सेलेक्ट करना है एंड uh, उसके बाद इस सेक्शन में pension and related benefit company no details required, other average no, benefit, benefit to unemployment benefit no, school attendance no, type of, so ये सारे एम्प्टी जाएंगे। Uh, उसके बाद आप यहाँ पे डिटेल्स मेंशन करोगे अपना contact details, let's say phone number and your email, हो गया, एंड जो आप करंट डेट, uh, जिस डेट का आप यहाँ पे आप सिग्नेचर uh, के लिए आप बोथ पेरेंट्स साइन कर सकते हो एंड uh, यहाँ पे signature of dependent if applicable, so dependent minor है, सो यहाँ पे माइनर का सिग्नेचर नहीं कर सकता तो ये एम्प्टी जाएगा। एंड uh, यहाँ पे but both parents can sign and one parent can also sign, but I would say like okay you can, you both can sign, you know. Uh, ये सेक्शन इंपॉर्टेंट है, बेसिकली ये आपका चिल्ड्रन का डिटेल्स यहाँ पे फिल करना है। सो माइनर है, so you don't need to print out any photo. यहाँ पे डिटेल्स uh, जाएगा, यहाँ पे date of birth fourth April one zero six two five and Berlin. Health insurance number नहीं है, नहीं है। जर्मन पेंशन फ़ोन नंबर आप अपना डाल सकते हो, ईमेल एड्रेस आप अपना डाल सकते हो ये। और यहाँ पे current date and same again like here you will both parent can sign.
That's it. ये फॉर्म फिलअप करने के बाद आप इसका प्रिंट आउट लेके आप स्कैन कर सकते हो। स्कैन करने के बाद आप साइन आपको स्कैन करने के बाद करना है, ऐसा नहीं कि आप डिजिटली साइन कर रहे हो वो वैलिड नहीं होगा। अगर आप ईमेल कर रहे हो तो आप डिजिटली साइन करके और सॉफ्टवेयर से साइन करके आप सेंड नहीं करोगे। एक्चुअली आपको प्रिंट आउट इसका लेना पड़ेगा, hard copy, and then you will sign on it, and then फिर से आपको स्कैन करना पड़ेगा। स्कैन करके आप देन आप family at the rate T K dot D E पे आप सेंड करोगे। सो, हमने यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन करा है ईमेल टेम्पलेट, अगर आपको चाहिए हो तो आप यूज़ कर सकते हो। सो, आपको ये ईमेल सेंड करना है family family at the rate T K dot D E, ठीक है। uh, ये आपका ईमेल एड्रेस होगा और अगर आप पोस्ट कर रहे हो तो आप इस एड्रेस पे पोस्ट करोगे। ये आप लास्ट पेज में भी आप देख सकते हो कि कहाँ आपको पोस्ट करना है। सो लास्ट पेज पे ये डिटेल्स मेंशन होता है जनरली लास्ट पेज पे। सो लास्ट ये आपका यहाँ पे पोस्ट करना है 20901 पे। एक्चुअली यहाँ पे यहाँ पे आप एड्रेस देख सकते हो क्योंकि एड्रेस चेंज भी होते रहता है, तो आप यहाँ पे जब भी आप पोस्ट करोगे तो उस समय जो एक्चुअल एड्रेस है, क्योंकि एक ये एप्लीकेशन फॉर्म में भी आउटडेटेड हो, सो ये मैंने यहाँ जो एड्रेस मैंने मेंशन करा है वो लेटेस्ट एड्रेस है, सो आप इस पे सेंड कर सकते हो। लेकिन आप जब भी आप एप्लीकेशन फॉर्म सेंड कर करते हो तो आप मेक श्योर कि आप लेटेस्ट एड्रेस ऑफ टी के पे सेंड कर रहे हो। और जब आप एप्लीकेशन पोस्ट कर रहे हो तो आपको उस टाइम पे birth certificate जर्मन कॉपी आप सेंड कर सकते हो, ओरिजिनल कर सकते हो, या you you can also take colour print out and application form. And अगर आप ईमेल कर रहे हो उनको तो ईमेल के केस में आप स्कैन करोगे birth certificate German copy and and then आप अपना जो एप्लीकेशन uh, फॉर्म है जो आपने साइन करा है उसको आप स्कैन करोगे और आप family at the rate T K dot D E पे आप यूज़ करोगे। ये आपका सेम टेम्पलेट है, आप ये यूज़ कर सकते हो। एंड uh, उसके बाद आप कुछ दिन वेट करोगे, वन वीक और two week, within one और two week you will have health insurance card for your children. And अगर उन्हें कुछ क्वेश्चंस होगा then they will reach out to you either through post और आइदर थ्रू ईमेल। अगर आपको भी कुछ क्वेश्चंस हो तो आप टीके सपोर्ट और से आप कांटेक्ट कर सकते हो वाया फ़ोन, चैट और email. They are very responsive, so कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। सो।
सो, ये रहा आज का वीडियो। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। और कोरोना का टाइम चल रहा है, सेफ रहिए, हेल्दी रहिए, बाय बाय।